एक गणपती बंदना आज और प्रसुफ करेंगे क्योंकि आज को ये जागरण भी गनेश जी मौश्व के नाम से है हमेशा एक गजानन जी महाराज की आवान के लिए गनेश बंदना प्रसुफ करते हैं एक और बंदना के साथ सभी लोग दोनों हाथों का उठागर मौश्व करेंगे जानन जी महाराज की आवान के लिए गनेश बंदना आवान के लिए गनेश बंदना आवान के लिए गनेश बंदना प्रसुफ करते हैं आवान के लिए गनेश बंदना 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 आवान के लिए गरी किनन दा गजा गरी किनन दा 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 गरी किनन उम्हारविग निहारो महराज गजानंद गौदी के नंदा फोर भी सीघी महराज पढ़िग निहारो महराज पर गजाएञ तरह गजाएट गजान अच्छार गजान आच्छा गज़िए गजाएट गजान आच्छावि बाखन। गौरी के नंदा गौरी के नंदा जजान दिल गौरी के नंदा गौरी के नंदा जजान दिल गौरी के नंदा गौरी के नंदा गौरी के नंदा तदेवन सितना पिकिन पिता तुम्हारे है शिविशंकर मस्थक परिचन्दा पेता तुम्हारे है शिविशंकर मस्थक परिचन्दा माता तुम्हारे है शिविशंकर माता तुम्हारे पाजक तीम जानि जगति बंदा माता तुम्हारे है शिविशंकर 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 चड़ी पूश्टी गंधा महाराज गजान गौदी पे नंदा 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 महाराज गजान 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 तेरी सुंद सुंडाली मूरत खुशियों का है जिसमें वह तेरा तेरी महिमा परंपार उमको माने ये संसार तेरी महिमा परंपार उमको माने ये संसार गजान गजान आप सभी लोगों को आधी आधी लेंगाने हैं क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि आप सब लोग हो तो यहां लेकिन हंसलों कटी और उड़ रही हो है कही लोगारो गलती आपकी नहीं मेरी खुद की विमारी मेरी डापा चुक और क्यों बहुत दिन होगे भाई साथ हाल सामकोर जब मैं चार बजे चंगता हूँ कटने के बाद में कोशिच करता है रहता हूं कि जग जाओ जग जाओ अब जाने की तब जाके वायाख साब दस बस तक तक जगता हूँ ona लोगा परक्या कहना चार रहा हूं आपक ce समझना रहा होगा हुआ हुआ है पॉप पसीना वाना पड़ता है जी तो मेरे पसीने का थोड़ा तो मुझे ताली मुझे धन्यवाद देतो बहुत बढ़िया है अब ऐसे नहीं हम गल्यानंजी महाराज का यहावन कर रहे हैं और आज की जागलन सिर्फ और सिर्फ होगी अधिलें में गार ओ जांसे में छोड़ दो वहां से उठा लेना तो कि गिरते हुए को उठाना यह मनुष्य का धर में तो जांब इस वर गिरने लग जाए वहां पर थोड़ी अपने ताली रुपने गले के सवरों को उठा देना अब सभी लोगों पर गजाननंजी क बड़े प्रेंगे साथ में हाथों को खोल लिए एक दो थे बोलना मेरे लाड ले गने श्यारे प्यारे माता गौराजी के आँखों के तारे मेरे लाड ले गने माता गौराजी के मैंने कहां चाहां मेरा गला रुख जाए वहां से आप लोग साथ दे देना कोशिश करने वालों की कभी प्राइए कर लो बहुत बढ़ बढ़ार मेरे लाड ले गने श्यारे चाहरे माता गौराजी के आँखों के तारे मेरे लाड ले गने श्यारे माता गौराजी के ओ मेरी सभाव बीचि में आजाना ओ आजाना मेरे लागले गनेश का देखारे कभू भजन तुम्हारे गारे सबसे पहले हम तुमको बनाए कभू भजन तुम्हारे गारे सबसे पहले हम तुमको बनाए दूप दीप की जोगत जला कर मन मंदे में जाके सगाए मेरे भोले भगेवन देदो भक्ती का दर्शन तभो नईया पार लगा जाना मेरे लादले घनेश क्यारे जारे माता गोडा जीके माता गोडा जीके आकों के जारे मेरी सभादी ची में आजाना ओ आजाना मेरे लादले घने जारे जारे दिघन हरन मंगल करन विध्यावर देना एक छोटी सी कहानी है गजाना जी पहराज को सबसे पहले क्यों मानते बहुत सारी कथाएं बहुत सारी कथाएं प्रचलिते हैं अब हुआ क्या था वो वो उस वाज़ा वो जमाने की बाते उस समय की बाते लेकिन अमोमन कहा जाता है कि एक बार सभी देवी देउताओं में ये होड लग गई इस दुनिया में सबसे पहले मेरी पूजा होने चीए इस दुनिया में सबसे पहले मुझे मेरा नाम होना चीए सबसे पहले मेरा आवान होना चीए और एक प्रतिश्प्रता हो गई कि मैं बढ़ो बढ़ो में बढ़ो अब देगी देवता दो सब बढ़ा हुए अब चोटो वे तो देव करो लेकिन सभी जगत पिता प्रमा जी के पास में जाके बोले कि रहा जी महाराद हम सबी लोगों के पीछ में ये एक विशेश जलता है कि दुनिया में पहले महारो नाम होनों चीह आप तो जगत पिता हो आप जिसको उकर करोगे दुनिया में सबसे पहली पूजा उसकी होगी द्रमा जी भाना जी भी चक्कर में बस गें बोले थे तो हैंग सब बड़ा बड़ा लोग हो अब आसमें आप में से मैं कैसे तेह करूंगी कौन बड़ा रिकॉन चोटा बड़ा जाग भाईजाब अलचर थोड़ी से कम करते हैं तो मैं कैसे देखरो कि कुण बड़ा र कुण छोटो भी ब्रमा जी ने जगत पिता ब्रह्मा ने कहा कि जाओ आप सभी के पास अपने वहान है अपने वहानों को लेकर एक प्रत्योगीता करते हैं जो पूरे ब्रमान का पूरी स्रिष्टी का प्रत्वी का चकर निकालके सबसे पहले जो मेरे पास आएगा वो उस दुनिया में पहला देव होगा सभी अपना अपना गाडियां समाली कोई सेलब इस्टार्टी कोई धका इस्टार्टी कहीरा आती हाँ कहीरे मोर है अलग अलग वान अपर सभी देवी देवता जब भ्रमा जी के आदेश पर जब दौडपतारम्व हुई गजानन जी महाराज नो वान काई है काई हाथी चेर गोड़ों क्या मुसक अग्यानन जी विचार कियो कि अपनों पेट बारे आयोड़ों इत्ती लांबी सुन्द है सोय किला सुन्द को भारे बापड़ों उंद्रियों मर जाई और यह तो सब तेज गती हुँ दोड़नवाड़ा वहांने अफ्षेज रूपा मुकाबलों उंद्रुगत करें अ मोर का मुकाबला पक्षी का गरूड का मुकाबला कौन करें गजानन जी महाराज दिमाग लगाए बोले प्रमाजी अपने लारे ठीका पर पूरी प्रतियर मैं बोले ओ बाबाब मैं आगया तो रमाजी क्यों कि गनेश तू सबू छोटो उंद्रों लेर बैटो कि ए सौसरी स्पीटू भागनवाड़ा वहां नहीं आया तू जूट बोले है तू गयो नहीं यह चकर गाट कर आगयो बोले भगवान कुछ भी मानो मेरे मादा पीता स से बड़ा मेरे लिए तो दुनिया में कोई नहीं है मैं तो बारों चकर निकाल कर आगयो दम्मा जी के सामने जब गनेश जी नहीं यह कहा बोले गनेश अब फैसलो तो बैस सारा लोग आई तब करा रुको दिरे दिरे सभी देवी देवताओं कि भान जब एके करके बोले ह आप ते दोड़ ते सब आए दम्मा जी ने कहा कि देखो आपने भुद्धी नहीं लगाई आप तो होडी काटन में रहा गनेश जी भाहराज ने भुद्धी लगाई इनका विवेक जागरत हुआ आज से इस पूरी दुनिया में गनेश जी को प्रथम माना जाएगा क्यों काटन? काटनेश जी तो इसलिए जया आजार दिक्नी बाई साव बिगन औरन बिगन ओरन जिच्चावर गेंदा आओ दिविया भाई आओ कहता कल्म राम भजन से मिटी पाप पंदा भारा विगनारो भारा विगनारो महराज गजानदू गोरीके नंदा मदा विगरो महराज गजानदू गोरीके नंदा गोरी के नंदा, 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 गोरी के नंदा बशिवे दान जी मारा जी की बहुत बढ़िया